नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है gurukulofsciences में। मैं Dinesh Sharma और सर आज का अपना टॉपिक रहने वाला है, देखें two dimensional continuous random variable. तो जैसा आप लोग जानते ही हैं सर, लास्ट क्लास में हमने एक सिलसिला स्टार्ट किया ही था और लास्ट क्लास में हमने कवर किया था two dimensional discrete random variable. Basically वहां पे हमने जितने भी क्वेश्चन किए थे, जितने भी सर कंसेप्ट सीखे थे, वो सारे डिस्क्रीट वेरिएबल के थे, थे कि नहीं? समझ रहे हो ना सर? आज हम किसके सीखेंगे? कॉन्टिन्यूअस। अगर अपने पास two dimensional continuous random variable है तो सर उसमें आप जो है प्रोबेबिलिटीज किस तरीके से निकालेंगे, आप अपना जो है वो मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से निकालेंगे, आप सर कैसे चेक करेंगे कि एक्स और वाई डिपेंडेंट है या इंडिपेंडेंट है। समझ रहे हो सर, मसले बड़े हैं। तो ये सब हम आज जो है आज के सेशन में करने वाले हैं। तो देखिए सर, अगर अभी तक आप चैनल पे नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सर सब्सक्राइब कर लें। क्यों? क्योंकि जो है सर हम bsc का पूरा जो कोर्स है वो पहली बार जो है वो हो रहा है एक तो यूट्यूब पे, और सर बिल्कुल डिटेल में अपन उसको जो है वो कवर करते जा रहे हैं, कोई ऐसी जल्दी है नहीं अपने को, समझ रहे हो ना सर बात। तो देखें जी, ये स्टार्ट करें अपन जो है इसकी रामायण जो है वो देखना शुरू करें। उससे पहले सर अपने को जो है वो double integration आना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जब बात हो जाती है सर कॉन्टिन्यूअस की और two dimensional की, आपको याद होगा जब वन dimensional continuous variable आया था तो सर वहां पे अपने को integration यूज करनी पड़ती थी, करनी पड़ती थी ना सर जी। अब यहाँ पे तो सर आपका two dimensional है तो आपको double integral सॉल्व करना पड़ेगा। सर कल को थ्री dimensional आ जाएगा तो क्या करेंगे सॉल्व, ट्रिपल इंटीग्रल, फिर फोर dimensional तो चार इंटीग्रल। समझ रहे हो सर कैसे गेम चल रहा है? चलो बढ़िया। तो double integration सॉल्व करना अपन सीखते हैं। दो तीन क्वेश्चन करेंगे double integration के, जिससे अपने को थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ सके, और जैसे ही कॉन्फिडेंस आ जाएगा अपन मूव कर जाएंगे वापस अपना स्टैट्स पे। समझ गए सर? तो पहला सवाल देखें, कहता है कि जी आई आपका इसके इक्वल है और आपने इसको सॉल्व करना है। तो सर देखो सॉल्व करने की निंजा टेक्निक क्या है, कोई ज़्यादा इसमें मतलब महाभारत नहीं है, आसान ही चीज़ है ये भी। आपने देखो सर यहाँ पे क्या करना है, पहले इसको y के रिस्पेक्ट में अपन इंटीग्रेट करेंगे, और y के रिस्पेक्ट में जब आप इंटीग्रेट कर रहे हैं तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आप x को कांस्टेंट ट्रीट करें। याद है पार्शियल डिफरेंशिएशन किया करते थे अपन, ऐसे ही सर ये गेम है। जब आप integration y के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो आपको ये मान के चलना है कि x क्या है आपका, एक कांस्टेंट, ठीक है सर। और यहाँ पे देखें पहले dy लिखा हुआ है, इट मीन्स ये लिमिट y की है, फिर dx लिखा हुआ है तो ये लिमिट आपकी x की है। तो क्या कहते हो सर, सॉल्व करने में हेल्प करिएगा थोड़ी सी मेरी। आ, मुझे एक बात बताइएगा सर, साइन भैया का integration क्या रहता है? आप कहेंगे जी माइनस कॉस रहता है, वेरी गुड। तो एक ये वाला इंटीग्रल, तो इसका आंसर क्या आ गया अपना, माइनस कॉस वाई, और सर इसकी लिमिट क्या थी, इसकी लिमिट थी जीरो से x, यही थी सर जी।
और साथ में क्या बचेगा अपना, ये dx रह गया अभी। जो भी आंसर आएगा उसको फिर अपन x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेगा। ये जीरो से पाए सर वैल्यूज पुट करते हैं, देखो माइनस कॉस एक्स फिर माइनस फिर माइनस कॉस जीरो, तो सर वो पॉजिटिव हो जाएगा। कॉस जीरो कितना होता है बताइएगा मेरे को, वन होता है क्या? ओए शाबाश, तो ये आ जाएगा आपका one minus cos x d x. Sir अब तो आप उस्ताद हो इसको सॉल्व करने में, तो देखें जी आई किसके इक्वल आ जाएगा अपना, लिमिट क्या रहेंगी अपनी जीरो से पाई, तो जीरो से पाई, और यहाँ पे क्या आएगा सर वन का integration x, कॉस का integration sine x. Sir limit put करना स्टार्ट करें क्या, तो ये हो गया पाई माइनस साइन पाई, फिर sir minus zero plus sine zero. आप देखिएगा सर ये वाली जो टर्म है साइन पाई भैया क्या होते हैं जीरो, साइन जीरो भैया भी क्या होते हैं जीरो, तो यानी सर आई किसके इक्वल आ गया आपका, पाई के इक्वल आ गया क्या, क्या कहते हो, समझ आया सर सवाल? यानी अपना ये जो इंटीग्रल था बहुत ही प्यारा सा sine y d y d x, sir इस पूरे की वैल्यू क्या है आपकी पाई। लॉजिक समझ आया सर सबको? आसान है ना देखो सवाल, तो अगर समझ आया ना आपको तो पता है ना क्या करना है सर, आपने कमेंट करके बताना है मेरे को, और ज़्यादा समझ आया तो सर एक लाइक भी कर देना है। अभी सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सर जी सेकंड सवाल देखें अपना, सवाल क्या कहता है, वही अपना double integration है। आप यहाँ पे देखोगे तो सर यहाँ पे ना पहले dx लिखा हुआ है, इसका मतलब ये जो लिमिट है सर ये आपकी x की है और बाहर वाली लिमिट किसकी है सर जी बोले y की है। तो क्या कहते हो, सबसे पहले अपन इसको x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे। तो सर बात ये है कि जब देखो अपन इसको x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन, इसका इंटीग्रेशन कर ही रहे हैं तो सर y को क्या ट्रीट करेंगे बोलो, कांस्टेंट ट्रीट करेंगे। तो मैं इस चीज को ऐसे लिख लूँ क्या, अगर आप लोग मुझे परमिशन दे दो तो I is equals to integration one से लॉग एट, सर ये e की पावर x प्लस y है तो अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, e की पावर x इंटू में e की पावर y, क्यों, बेस सेम मल्टीप्लाई पावर क्या हो जाती है सर, ऐड हो जाती है। तो e की पावर y को तो मैं बाहर ले लूं क्योंकि अभी मैं इंटीग्रेशन किसके रिस्पेक्ट में कर रहा हूं, x के रिस्पेक्ट में कर रहा हूं, तो y को क्या ट्रीट करेंगे बोले सर, कांस्टेंट, ये हो जाएगा e की पावर x dx और फिर क्या लिखेंगे अपना प्यारा सा dy। ठीक है सर, e की पावर x का इंटीग्रेशन e की पावर x ही रहता है, आप लोगों को पता ही है, इसमें तो भैया आप सब उस्ताद हो। तो ये हो जाएगा अपना वन लॉग एट तो यहाँ e की पावर y, सर यहाँ पे e की पावर x लिमिट पुट करेंगे, e की power log y minus e की पावर जीरो dy। आप देखें जरा सर यहाँ पे ये क्या हो जाएगा अपना वन से log eight, very good, e की पावर y, ये क्या हो जाएगा अपना y, ये क्या हो जाएगा वन। ओहो सर जी यहाँ तो एक्सपोनेंट और एल्जेब्रिक फंक्शन आपका कैसे आ गए, मल्टीप्लाई में आ गए। इसमें क्या लगाएंगे सर, बाय पार्ट लगा दें। चलो जी तो लिखेंगे, अ, by using, by using, very good, by part अपना जो है फर्स्ट फंक्शन किसको लेट करेंगे, एल्जेब्रा को, और सर सेकंड किसको लेट करेंगे, ये ई वाले भैया को, है ना। फर्स्ट फंक्शन अपन किसको लेट करेंगे सर, एल्जेब्रा को। बेसिकली फर्स्ट उसको लेट करते हैं जिसका, अ, डेरिवेटिव जो है, मतलब डिफरेंशिएशन करने पे जो फंक्शन अपना खत्म होता जाए, है ना। आपने सर ऐसा किसी को फर्स्ट फंक्शन नहीं लेट करना है जिसके डेरिवेटिव पे सर कोई असर ही नहीं पड़ता, जैसे कि e की पावर x, कितना ही डेरिवेटिव कर लो ढीठ है सर, वो e की पावर ही रहती है। खैर इंटीग्रेशन की बातें हैं, अ, इतना आप लोगों को आता ही होगा। और अगर सर इसमें आप कंफर्टेबल नहीं हो ना तो बेझिझक कमेंट कर सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। अ, चंद दिनों में जो कैलकुलस वाली प्लेलिस्ट चल रही है अपनी, उसमें ये चीज़ें मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। इंटीग्रेशन फ्रॉम स्क्रैच, बेसिकली बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे इंटीग्रेशन। तो अगर किसी को इंटीग्रेशन में मसला है तो कोई दिक्कत नहीं, वो भी सॉल्व हो जाएगा। अब सर यहाँ पे जब बाय पार्ट लगाएंगे तो बाय पार्ट क्या कहता है अपने को, first function that is y minus one, integration of second that is e raise to the power y है ना सर, तो y में लेके चलते हैं, क्यों इसका वेरिएबल बिगाड़ा अपन ने। ठीक सर जी, यहाँ क्या हो जाएगा, e की power y d y minus integration derivative of first function y है तो सर y के रिस्पेक्ट में ही करेंगे अब, इनटू में इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड फंक्शन, यार ये बार बार x बन जाता है का होल इंटीग्रेशन, यही होता है सर आपका बाय पार्ट जो रामायण है। तो यहाँ पे क्या आएगा सर अपना, आ, अपनी ये लिमिट, इसको भी अभी पुट करेंगे तो ये वन और ये कितना है सर लिमिट अपना लॉग एट, वेरी गुड, ये आ जाएगा y माइनस वन ई की पावर y। सर देखो इसका जब डेरिवेटिव करेंगे वन हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, तो वन इंटू में e की पावर y, तो ये क्या आएगा e की पावर y dy, सर जी e की पावर y का अगेन इंटीग्रेशन क्या होगा, e की पावर y ही होगा। वेरी गुड, लिमिट अपनी वही चल रही है 1 से लॉग 8। यहाँ क्या आ जाएगा अपना y माइनस वन ई की पावर y माइनस ई की पावर y। सर जी कुछ कॉमन दिखाई दे रहा है आपको, आप कहेंगे जी e की पावर y कॉमन ही ले लें। चलो जी, अब आप लोग कह रहे तो सर बात थोड़ी काटेंगे। ये कितना हो जाएगा y माइनस टू, सर y माइनस वन यहाँ है, यहाँ माइनस वन बचेगा, और बोलो माइनस माइनस क्या होता है सर, हैप्पी बर्थडे पॉजिटिव ना। लिमिट पुट करना स्टार्ट करें, चलो जी तो करते हैं स्टार्ट। तो ये हो जाएगा अपना e की पावर लल्लन एट ब्रैकेट में लल्लन एट माइनस में टू, ठीक है सर। अब यहाँ क्या आएगा, माइनस ई की पावर वन, वन माइनस टू, यही आएगा सर। तो यहाँ पे देखें जी, इसको सिंप्लीफाई करेंगे जब अपन, तो आई किसके इक्वल आ जाएगा, eight log eight minus two. Sir जी ये प्लस हो जाएगा, ब्रैकेट ओपन कर दें ज़रा, कितना आ गया ये, eight log eight, very good, minus sixteen plus E. तो सर देखें ये इसका इंटीग्रेशन था बेसिकली। हम क्या है थोड़ा सा प्रैक्टिस कर रहे हैं ये double integration की। सर इसका रीज़न क्या है कि अभी जब हम क्वेश्चन करेंगे प्रोबेबिलिटी के, सर उसमें हम double integration से सीधा बात करेंगे, ठीक। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बारी तो, चलो बढ़िया। तो मेरे को बताइएगा सर कमेंट में क्या आपको double integration समझ आता है, है ना? नहीं आता तब भी बताना सर, कोई मसला नहीं है। थोड़े दिनों में कैलकुलस वाली प्लेलिस्ट में वीडियोज इसकी आने वाली है। अभी देखो अपन ने दो क्वेश्चन करे हैं, तो उम्मीद करता हूं आपको कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो गया होगा कि इंटीग्रेशन करना कैसे है डबल वाला, ठीक सर। अभी सर अपन चलते हैं अपने जो कॉन्टिन्यूअस random variable है सर, वो बेचारा इंतजार कर रहा है अपना, तो उसके सवाल देखते हैं अब सर जी। तो सवाल देखें हम जरा प्रोबेबिलिटी का, क्या कहता है जी, if x and y are two random variables having joint density function is this. अपने को जॉइंट डेंसिटी फंक्शन गिवन है और x और y कोई दो random variable है। सवाल देखो सर कितने मासूमियत भरे करता है ये, कहता है जी सबसे पहले आप बताएं इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी। प्रोबेबिलिटी ऑफ x क्या है आपका, लेस देन वन है और उसका इंटरसेक्शन है किसके साथ, y लेस देन थ्री। सर यहाँ ये जो क्वेश्चन आते हैं ना, इनमें सारा गेम जो है वो है सर लिमिट का, कि आप लिमिट कैसे सेट करते हो, आपकी लिमिट सही है या गलत है। लिमिट सही करोगे तो सर 99% आप क्वेश्चन क्या करके आओगे, सही करके आओगे।
बट सर अगर आपने लिमिट गलत लगा दी तो कल को जो है भगवान भी नहीं बचा सकते फिर क्वेश्चन को गलत होने से, समझ रहे हो। तो पहला देखें सर अपना जो है, इसमें अपन डबल इंटीग्रेशन करने वाले हैं। पहला पार्ट अपन सॉल्व करेंगे तो x में क्या लिमिट दे रहा है, x की वैल्यू जो है वो लेस देन वन होगी, ये लिमिट है अपनी, ये अपर लिमिट है बेसिकली। तो x की अगर मैं लिमिट लगाऊं तो अपर लिमिट क्या है मेरे को गिवन है वन। आप देखें सर x कहां से चालू होता है, ओहो x तो आपका जीरो से चालू होता है, तो यानी सर जी x की लोअर लिमिट क्या है आपकी जीरो। बात समझ आई? जैसे ये लिमिट लगाएंगे, लिमिट लगाते सर हम बन जाएंगे हीरो, और गलत लगा दी तो बन जाएंगे जीरो। अब देखें सर यहाँ पे क्या कहता है, y अपने को कहां तक चाहिए, क्या कह रहे हो लेस देन थ्री, तो आप बताओ मेरे को y की अपर लिमिट क्या है, तीन है, शाबाश। सर y स्टार्ट कहां से हो रहा है, y कर लो बात, स्टार्ट ही दो से होता है। समझ गए सर लिमिट कैसे लगाएंगे, f x d y d x. Basically अपन ये सॉल्व करेंगे तो अपना फर्स्ट पार्ट का आंसर आएगा। चलो जी आएगा, ठीक है, अब सॉल्व करते ही हैं जब अपन ने लॉजिक डेवलप कर ही लिया है तो शुरू करते हैं इसको सॉल्व करना। यहाँ लिमिट जीरो से वन है, यहाँ लिमिट है अपनी टू से थ्री। इस फंक्शन की वैल्यू क्या कहते हो, क्या है sir, one by eight six minus x minus y. पहले इंटीग्रेशन करेंगे इसका y के रिस्पेक्ट में, देन सर इंटीग्रेशन करेंगे x के रिस्पेक्ट में। क्या चीज ध्यान रखनी है, जब हम y के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करेंगे तो x को क्या ट्रीट करेंगे सर, कांस्टेंट ट्रीट करेंगे, है ना। वन बाई एट तो सर वैसे ही कांस्टेंट है, इसको पूरे इंटीग्रल से बाहर, इस मासूम का तो कुछ लेना देना ही नहीं है x और y से। तो ये जीरो से वन है, और सर जी ये लिमिट क्या है अपनी टू से थ्री है, और अब फंक्शन क्या बचा, six minus x minus y d y और साथ में डी एक्स। जे ना बात। तो मेरे को एक बात बताइएगा, वन बाय एट, तो देखो मैं अंदर वाला इंटीग्रल सॉल्व करता हूं पहले जीरो से वन, लिमिट क्या थी मेरी दो से तीन। सर सिक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, y के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं सिक्स वाई। सर x का इंटीग्रेशन एक्स वाई हो जाएगा, क्योंकि x को आप क्या ट्रीट कर रहे हैं सर, कांस्टेंट, वेरी गुड। और आप बताइएगा हुजूरे वाला y का इंटीग्रेशन क्या होगा, वाई स्क्वायर बाय टू, और यहाँ क्या है अपना dx। फटाक से इस रामायण को सॉल्व करेंगे बिना किसी देरी के। तो ये one by eight integration limit sir दूसरे मार्कर से लगा देते हैं, अच्छा लगता है देखने में, जीरो से वन है ना। काम में थोड़ी सी सफाई होनी चाहिए अपने काम में सर, हाथ में नहीं। तो ये कितना हो जाएगा देखें सर, छः तीन अठारह हो जाएगा। इसमें सर y को पुट करेंगे तो माइनस थ्री एक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा नाइन बाय टू।
माइनस फिर टू पुट करेंगे सर, ये बारह हो जाएगा, ये हो जाएगा अपना टू एक्स और ये हो जाएगा चार बटे दो। पूरे को बड़े ब्रैकेट में और मल्टीप्लाई में क्या है सर अपना भी डी एक्स। डी एक्स भैया कह रहे हैं जी मेरी बारी कब आएगी, जल्दी करो सर सॉल्व, मुझे भी इंटीग्रेट करना है ना, ऐसे कह रहे हैं डी एक्स अपने। ये देखो ये जीरो से वन है सर, यहाँ पे जो है फंक्शन लिखते हैं तो फंक्शन क्या बचेगा, अठारह में से बारह जाएगा, कितना बचेगा सर छः, माइनस थ्री एक्स प्लस का टू एक्स क्या बचेगा sir minus x, minus nine by two plus four by two क्या बचेगा minus five by two. Very good, तो ये आ गया वन बाई एट। अब सर इसका इंटीग्रेशन लिमिट लिखेंगे ना सर दूसरे मार्कर से तो, ताकि अलग से चमके। जीरो से वन, इसकी रामायण की वैल्यू क्या आएगी, अब तो सर x के रिस्पेक्ट में ही कर रहे हो, six x minus x square by two minus five x by two. Sir one put कर दें, जीरो को क्यों कष्ट दे बेचारे को, तो वन बाई एट ये कितना हो जाएगा sir six minus one by two minus five by two minus one by two minus five by two minus six by two which is minus three. Six minus three is three. Answer बोलो कितना आया जी, तीन बटे आठ आया। तो सर ये आ गया अपना जो पहला पार्ट था उसका आंसर। इसका स्क्रीनशॉट लो सबसे पहले तो ये काम करो और मेरे को बताना सर क्या आपको ये समझ आया। अ, सवाल से ज्यादा जरूरी है सर ये लिमिट लगाना, क्योंकि अगर हम लिमिट गलत निकाल लगा देते मतलब तो क्या सवाल सही आ सकता था? आप कहेंगे बिल्कुल ही नहीं आ सकता था। समझ रहे हो ना सर बात। चलो जी सेकंड पार्ट देखें सर। सेकंड पार्ट जो आपका यूनिवर्सिटी एग्जाम में बड़ा ही फेमस है, पता नहीं क्यों ये ज्यादा पसंद आता है टीचरों को। तो बस लिमिट का ही तो सर मसला है यहाँ पे जो है ना, लिमिट देखते हैं ऐसे जब पूछा जाता है इन वाले केसेस में आप लिमिट किस तरीके से लगाते हैं। तो सर लिमिट चेंज होंगी, बाकी तो जो अपना मसला है सर वो सेम ही रहना है। तो मैं लिमिट हटा देता हूँ, देखो कहाँ तक अपना सेम रहेगा, उससे क्या सर अपना काम बच जाएगा, अपने को लिखना कम पड़ेगा दोबारा से ना। तो ये हटा देते हैं अपन यहाँ से, जहाँ पे चेंज आएगा बस सर यहीं तक जो है साथ था इसका, इसके बाद सर रामायण चेंज है अपनी, क्योंकि लिमिट अलग हो गई है और मैंने यहाँ आके लिमिट पुट करी थी, तो सर ये पार्ट ये चेंज हो जाएगा अपना पूरा। चलो जी कोई बात नहीं, अब चेंज होगा तो सर हो गई। अब देखो सर इसमें लिमिट किस तरीके से लगाएंगे अपन लोग, ये तो अपना सेकंड पार्ट हो गया।
लिमिट आपको कैसे लगानी है सर? आप x की लिमिट लगा दें जीरो से वन, कैसे लगा दें? जीरो से वन लगा दें इन वाले क्वेश्चंस में, जैसे जहां पे दिया है ना कि ये इस इनइक्वालिटी को होल्ड करेगा x प्लस वाई। अब देखो y की लिमिट कैसे लगानी है आपने। सबसे पहले देखो y स्टार्ट कहां से हो रहा है सर? दो से स्टार्ट हो रहा है, और अपर लिमिट सर y की यहां से निकालें, y किससे किससे छोटा आएगा? थ्री माइनस एक्स से। क्या कहते हो सर, समझ आइए वाली बात? Y कहां से स्टार्ट हो रहा था आपका? टू से, और देखो आपका जो y है, जो इनइक्वालिटी होल्ड करवानी है आपने सर, उससे कितना आएगा y अपना? थ्री माइनस एक्स आएगा क्या? यहां से y निकालोगे तो कितना आएगा? थ्री माइनस एक्स आएगा। समझ रहे हो बात? चलो जी बहुत बढ़िया। अब बस ये लिमिट चेंज करनी है, यहां जीरो से वन, यहां टू से थ्री माइनस एक्स, जीरो से वन, टू से थ्री माइनस एक्स, जीरो से वन, टू से थ्री माइनस एक्स। अब सर देखते हैं क्या गेम बदलती है। मान लो सर एक्स अपना वन से स्टार्ट होता तो फिर वन से टू करते, अभी जीरो से तो जीरो से वन, मतलब एक का गैप रखना है आपने। समझ रहे हैं ना सर भावनाओं को, है ना, भावनाओं को ही समझना, भावना को मत समझ लेना। तो यहां लिमिट क्या लगेगी अपनी, जीरो से वन, और इधर सर इसको सॉल्व करते हैं जरा, तो ये थोड़ा सा लंबा जाएगा बट कोई बात नहीं सर, अब सॉल्व तो करना ही है। सिक्स वाई की जगह क्या रखेंगे? Three minus x minus y की जगह रखेंगे सर थ्री माइनस एक्स, एक एक्स पहले से है यहाँ पे मौजूद, फिर रखेंगे सर y की जगह पे थ्री माइनस एक्स का स्क्वायर डिवाइड बाय टू। अब सर पुट करेंगे यहाँ पे टू, तो ये कितना आएगा माइनस में दो पुट करेंगे तो सर ये हो जाएगा बारह, ये हो जाएगा टू एक्स और ये हो जाएगा माइनस का टू, और बाहर अपने डी एक्स भैया इंतजार कर रहे हैं, है कि नहीं है सर जी? इतना समझ आ रहा है ना आप लोगों को? चलो बढ़िया। अब सर सॉल्व करते हैं जरा ब्रैकेट, और अपन कर भी क्या सकते हैं। तो वन बाय एट, लिमिट क्या है अपनी, जीरो से वन, और यहाँ पे देखो ब्रैकेट सॉल्व करते हैं सर, अंदर वाला ब्रैकेट, ये बेचारा टू है ना, ये टू क्या है बाद में दिक्कत देगा, तो सर टू एलसीएम, फिर उधर भी एलसीएम लेना पड़ेगा, छोड़ो यार अब इसको ऐसे ही रहने देते हैं, देखते हैं एलसीएम लेंगे या क्या करते हैं, पहले बाकी सॉल्व करते हैं ब्रैकेट। ये हो जाएगा अट्ठारह minus six x minus three plus minus three के साथ में सर ये एक्स भैया भी है एक, तो माइनस थ्री एक्स प्लस का एक्स स्क्वायर माइनस, क्योंकि ये माइनस था तो ब्रैकेट में रखते हैं nine plus x square minus six x divide by two minus, ये कितना हो जाएगा दस माइनस टू एक्स इंटू में डी एक्स, एक ब्रैकेट इधर बना देते हैं सर। ये क्या हो जाएगा सर अपना माइनस नौ, ये एक्स स्क्वायर और ये अपना अठारह। सर ऊपर का हटाना पड़ेगा, इतना स्क्रीनशॉट ले लें क्योंकि बोर्ड स्पेस अपना लिमिटेड है। अ, सर ये चीज़ मैं हटा देता हूँ ना, ठीक, कुछ तो इससे स्पेस कम होगा, ये भी हटा देते हैं। अ, अपने काम का जो है सिर्फ वही रखते हैं। चलो जी बढ़िया। अब देखो सर ये क्या था अपना, ए यार ये एक्स का स्क्वायर कैसे उड़ गया। ठीक है सर, एलसीएम लेना ही पड़ेगा, मजबूरी का नाम सर महात्मा गांधी है। अ, ये लिमिट क्या है जीरो से वन, अ, ये कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर, थोड़ा पहले मैं सलीके में लिख लूँ फिर एलसीएम लेता हूँ, माइनस नाइन एक्स प्लस में एटीन। सर ब्रैकेट ओपन कर दो, अब कुछ ब्रैकेट रखने वाली बात रही नहीं, तो minus nine minus x square और प्लस में सिक्स एक्स। सर उड़ा मत देना भी चीज़ों को, एलसीएम लेना बाकी है। यहाँ से क्या आएगा माइनस टेन और प्लस में टू एक्स। अब देखें सर थोड़ा सा और, प्लस अट्ठारह माइनस का दस, माइनस नाइन एक्स प्लस का दो एक्स, एक स्टेप और करते हैं उसके बाद सर एलसीएम ले लेंगे। तो ये कितना आएगा जी अपना वन बाय एट, ये लिमिट क्या जाएगी जीरो से वन, वेरी गुड। अंदर क्या बचेगा सर अपना x square minus seven x plus eight minus nine minus x square plus six x divide by two. Sir अब एलसीएम लेंगे, एलसीएम कितना आएगा अपना टू, और एलसीएम लेते ही टू कहाँ सर बाहर, बाहर कितना हो जाएगा वन बाय सिक्सटीन, लिमिट क्या है अपनी जीरो से वन, और यहाँ क्या आ जाएगा सर, एक स्टेप लिख ही लेते हैं सर, क्या ही जा रहा है, two x square minus fourteen x plus sixteen minus nine minus x square plus six x d x. अब सर ये नीचे वाला भी हटा देते हैं, है ना। अब जो कैंसिल हो रहा है उसको सर कैंसिल करेंगे और बाकी बचे हुए को सॉल्व करेंगे। तो सर यहाँ देखें टू एक्स स्क्वायर में से एक एक्स स्क्वायर जाएगा और ये फोर्टीन में से अपना सिक्स जाएगा और सिक्सटीन में से अपना नाइन जाएगा। चलो जी कुछ तो फायदा हुआ एलसीएम लेने का। तो one by sixteen, limit is still zero to one, वो बेचारी इंतजार कर रही है कि मेरे को भी यूज़ कर लो सर।
देखो अगर आप लोगों को कोई डाउट रहता है ना सेशन में तो आप कमेंट में तो बता ही सकते हो। साथ में सर डिस्क्रिप्शन में नंबर है, व्हाट्सएप और Telegram दोनों पे एक्टिव है वो, तो आप जो है सर उस पर भी पूछ सकते हो ना अपने सवाल वगैरह, कोई मसला नहीं है। और इसको क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा सर शेयर करें अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ भी, ताकि वो भी जो है चीज़ों को एक फ़न वे में सीख पाएँ। सर मैथ ही एक तरीके से ये है ना, अगर आप इसको एज आ सब्जेक्ट पढ़ोगे तो सर बड़ा ही बर्डन आ जाएगा। आप इसको ऐसे फन वे में पढ़ें। मैं इसके नीचे क्यों लगा रहा हूँ, ठीक है सर ये इतना ही आएगा। देखिए ये फोर हो जाएगा, लिमिट पुट कर दें सर। अब लिमिट कह रही है बस जी बहुत हो गया, मेरे से नहीं रुका जाता। तो ये हो जाएगा one by three, very good, minus four plus में सेवन, थ्री आ जाएगा सर ये प्लस का, तो one by sixteen, one by three plus three, sir तीन तिया नौ, नौ और एक दस, दस बटे सोलह इंटू में तीन, तो किस पे कैंसिल होगा सर ये पाँच, ये आठ, आंसर कितना आ गया सर पाँच बटे चौबीस। देखो खोदा पहाड़ निकली चुईया, है ना, इतना इंटीग्रल सॉल्व किया, आंसर क्या आ रहा है जस्ट अपना पाँच बटे चौबीस। सबको समझ आया सर कि ये वाले जो जालिम किस्म के केस हैं इनको सर कैसे सॉल्व करना है, पक्की बात है। तो सर अब थर्ड पार्ट ने अपना क्या बिगाड़ा है, उस थर्ड पार्ट को भी जो है जल्दी से क्या करते हैं सर, निपटाते हैं। तो देखें जी थर्ड पार्ट अपने से क्या पूछना चाह रहा है, यहाँ पे प्रोबेबिलिटी, conditional probability है बेसिकली। पहले इसका एक्सप्रेशन लिखते हैं, फिर ज़रा बात करते हैं आपसे क्या क्या चीज़ अपने को चाहिएगी, क्या क्या अपने को गिवन है। तो सर जी इसका एक्सप्रेशन लिखें थर्ड वाले पार्ट का, तो इसका एक्सप्रेशन कैसे आएगा देखें, probability x less than one, conditional probability है बेसिकली। आपको याद है सर क्या इसको हम ऐसे ही लिखते थे क्या, क्या कहते हो, ऐसे ही लिखते थे सर। अब सर ये नॉर्मल चीज नहीं है क्योंकि वेरिएबल कंटिन्यूअस है, तो सर ये भी integration से सॉल्व होगा, ये भी integration से सॉल्व होगा, कर लो बात। तो पेपर में आने के चांसेस इसके बहुत ज़्यादा हैं, क्यों? क्योंकि सर ये टेढ़ी खीर है थोड़ी सी। तो पहले इसको सॉल्व कर ले ज़रा, फिर सर नीचे वाले को भी निपटाएँगे। तो x की लिमिट क्या लगनी चाहिए सर, अपर लिमिट क्या कह रहे हो, वन है, और स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, जीरो से वन।
और सर देखें y में जो है आ, क्या होगी अपनी upper limit, limit upper limit है ना, लिमिट निकल रहा है, अपर लिमिट क्या होगी सर थ्री। और स्टार्ट कहाँ से हो रहा है ये सर, इसका तो आंसर क्या कह रहे हो जानते हो आप लोग सर जी, क्या ये यही पार्ट है? कहाँ चला गया अपना जो फर्स्ट पार्ट था, मैं लिखता हूं जरा बोर्ड पे, आप मेरे को बताइएगा क्या ये फर्स्ट ही पार्ट था अपना। एक बार ही आप देखो जरा, फर्स्ट पार्ट में आपने लिमिट कहाँ से कहाँ लगाई थी, जीरो से वन और सर टू से थ्री ही थी, देख पा रहे हो ना। तो इसका डायरेक्ट आंसर क्या है सर, थ्री बाय एट। चलो थोड़ा तो रिलीफ मिला अपने को, बट सर ये अभी सॉल्व किया जाना बाकी है। इसमें देखो वो कह रहा है कि y की वैल्यू जो है वो तीन से कम है, तो अब जब इसका इंटीग्रल सॉल्व होगा तो लिमिट देखते हैं सर। सर x की तो बात ही नहीं है यहाँ पे, x की लिमिट कहाँ से कहाँ जाएगी, जीरो से दो, क्योंकि x कहाँ से कहाँ है, जीरो से दो है। अगर आप सर थोड़ा सा विजुअलाइज करेंगे ना इस चीज को डिस्क्रीट के साथ तो आप समझ जाएंगे जीरो से दो ये क्यों गई है। वो आप पहले विजुअलाइज करना, मेरे को कमेंट में बताना कि आप समझ पाए, नहीं समझ पाए कोई बात नहीं सर, अपन बैठे हैं अभी, है कि नहीं है, समझा देंगे, कोई मसला ही नहीं है। सर y की लिमिट लेस देन थ्री है, चालू कहाँ से हो रहा है, y to से, और अपर लिमिट कितनी जाएगी y की, थ्री। Y देखो कहता होगा x से, जहां तू खत्म होता है वहां मैं स्टार्ट होता हूं, मेरे अलग ठाट बाट है। <laughs> तो ये फंक्शन है अपने पास, वही सर हर बार की तरह एक बटे आठ को बाहर निपटा ले, अंदर क्या बचेगा, six minus x minus y d y d x, और लिमिट क्या थी अपनी, जीरो से दो और दो से तीन। तो सर जी सॉल्व करेंगे इस इंटीग्रल को, सॉल्व करेंगे तो देखो क्या आएगा, वन बाय एट, ये लिमिट जीरो से दो और यहाँ पे जो है दो से तीन, और साथ ही में सर इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा, six y minus x y minus y square by two. अब बताओ इस डी एक्स को बड़ी बेचैनी लग जाती है कि जी जल्दी सॉल्व हो जाओ, मेरे को भी करना इंटीग्रेशन। ये जीरो से दो, और यहाँ पे देखो सर अपर लिमिट फिर लोअर लिमिट है ना, वही सारी बातें हैं पुरानी वाली। तो मैं सीधा लिख दूं क्या, चलो कर देते हैं सर सॉल्व, दो मिनट लगेंगे। Three x minus nine by two, फिर वो हो जाएगा अपना माइनस ट्वेल्व, ये हो जाएगा प्लस का टू एक्स और ये हो जाएगा प्लस का फोर बाय टू, और बाहर कौन इंतजार कर रहा है आपका डी एक्स।
तो सर ये क्या आएगा अपना? वन बाय एट, ज़ीरो से टू, आप देखें sir eighteen minus twelve six minus three plus का two x minus x minus five by two d x, यही आ जाएगा सर। करते सर इंटीग्रेट ऊपर वाले का नाम लेके। लिमिट कहाँ से कहाँ है अपनी? ज़ीरो से दो। और यहाँ पे देखें सर क्या क्या आएगा अपना अंदर, six x minus x square by two minus five by two x. Sir limit put करें, मैं इधर लिख देता हूँ उस चीज़ को, वन बाय एट लिमिट पुट करेंगे तो कितना आएगा सर ये बारह माइनस दो दूनी चार, चार बटे दो कितना होता है सर? दो ही होता है। यहाँ दो पुट करेंगे, दो से दो कैंसिल, माइनस फाइव। तो सर बारह में से सात गए, बचा पाँच, और अपॉन में क्या था आठ। तो सर इसका आंसर सौभाग्यवश कितना आ गया अपना फाइव बाय एट। और सर कोटेड आंसर भी क्या है फाइव बाय एट। तो सर सवाल समझ आया सबको? देखें जी तीन इसने पार्ट पूछे थे, तीनों सौभाग्यवश हमने सॉल्व कर दिए और बड़े ही आसानी से, कोई ज़्यादा मशक्क़त अपने को करनी नहीं पड़ी, सिंपल सिंपल इंटीग्रल थे। आ, समझ आया तो सर पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो। वेरी गुड। मेरे को कमेंट में बताइएगा सर समझ आया कि नहीं आया। अब ये आप कैसे बताओगे? लाइक करोगे तो मैं समझ जाऊंगा सर समझ आ रहा है, लाइक नहीं करोगे तो इसका मतलब समझ नहीं आ रहा है। भाई यही समझेंगे अपन तो, और क्या है। तो अभी देखो सर इसका देखते हैं अगला सवाल। सर अगला सवाल देखें, इस सवाल में भी क्या है अपने को कुछ नया सीखने को मिलेगा। सवाल क्या कहता है जी, आपको वही प्रोबेबिलिटी का जो है फंक्शन गिवन है, और सवाल देखिए क्या करा है उसने सबसे पहले कि आप वेरीफाई करें क्या सम ऑफ प्रोबेबिलिटीज दो random variable के केस में भी वन होता है। सर डिस्क्रीट में तो वन आता है, टेबल बनाते हैं याद है, अब चेक करना है क्या इसमें भी वन आता है, और सर इनकी वैल्यूज बतानी है जो इसने पार्ट पूछे हैं अपने से, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट से देखो स्टार्टिंग करते हैं अपन, हम लोग कोशिश करेंगे वेरीफाई करने की कि लिमिट अगर अपन लगाएं कहाँ से कहाँ बोले जनाब, जीरो से वन, तो क्या इनका आंसर वन आता है? तो जी फंक्शन क्या है अपना, फंक्शन है सिक्स एक्स स्क्वायर वाई, तो पुट करेंगे देखो six x square y d y d x. तो मेरे को एक बात बताओ, जब आप इंटीग्रेशन ही वाई के रिस्पेक्ट में कर रहे हो तो ये छः एक्स स्क्वायर का अंदर क्या काम, समझ रहे हो ना? इसको सर कहाँ ले जाएं, इस इंटीग्रल से बाहर, बाहर ले जाते हैं अपने पास क्या बचेगा, Six x square y d y d x. और सर जी देखें लिमिट जो है अपन अलग मार्कर से ही लगाएंगे तो, तो थोड़ा क्या अपने को विजिबिलिटी बढ़िया रहती है। ज़ीरो से वन और ये भी ज़ीरो से वन। सर जी वाई स्क्वायर का इंटीग्रेशन आप कहेंगे जी कर लो बात, इतना आसान सवाल। Six x square y square by two और लिमिट एक अपने डी एक्स भैया भी तो बेताब है फिर <laughs> इंटीग्रेट करने के लिए इसको ज़ीरो से वन, ज़ीरो से वन, ये कितना आएगा sir one by two, one by two cut जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, तो ये बचा अपने पास finally three x square d x और लिमिट क्या है अपनी ज़ीरो से वन। थ्री को सर बाहर, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होगा three x cube divide by three और लिमिट क्या है अपनी ज़ीरो से वन, ज़ीरो से वन। आप देखें सर इसका आंसर क्या आएगा, थ्री इंटू में one by three which is one. तो देखो प्रूफ हो गई सर ये वाली बात भी कि कंटिन्यूअस random variable के लिए भी सम ऑफ प्रोबेबिलिटीज कितना आता है सर, वन आता है। सबको आ गया समझ, इसका एसएस ले लें सबसे पहले तो स्क्रीनशॉट ले लिया सर आप सबने, चलो जी बहुत बढ़िया। अब सर इसका सेकंड पार्ट देखते हैं, इसमें हमसे वो क्या करवाना चाहता है। तो यहाँ पे जो है सर सेकंड पार्ट में लिमिट में थोड़ी सी तब्दीली आएगी, देखते हैं क्या तब्दीली आएगी और आ, क्या अपना आंसर रहने वाला है। तो सेकंड पार्ट करेंगे। एक्स की लिमिट क्या कह रहा है जीरो से three by four. Sir three by four इसके बीच में ही आता है ना, तो अपन लिमिट लगा सकते हैं, कोई मसला नहीं है। एक्स की लिमिट है जीरो से थ्री बाय फोर और सर y की लिमिट कहाँ तक लगवाना चाहता है वो वन बाय थ्री से टू। सर ये गलत बात है, देखो वन बाय थ्री तो ठीक है जीरो से वन के बीच है, बट क्या सर टू वन के बीच होता है, जीरो से वन के बीच में क्या टू आता है? आप कहेंगे नहीं, एक क्वेश्चन जो गलत बात कर रहा है, है कि नहीं है। तो हम y की मैक्सिमम लिमिट क्या लगा सकते हैं सर वन, यानी अपर लिमिट क्या जाएगी वन, बट लोअर लिमिट क्योंकि रेंज में है और वो सवाल भी कर रहा है तो लोअर लिमिट सर उसकी मन की रख लेते हैं one by three, but upper limit should be one, क्योंकि अपने को सर दिया ही ऐसा यहाँ पे फंक्शन का जो डेफिनेशन है। इसको देखो सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा सर अपना इंटीग्रेशन, एक तो यार ये लिमिट जो है ना जीरो से थ्री बाय फोर इन्होंने ही ले धरा अपने को तो भाई साहब, वन बाय, फिर इस मार्कर से लिख दिया मैंने जल्दी जल्दी में, कोई बात नहीं सर, इससे लिख लेते हैं वन बाय थ्री से वन। फंक्शन क्या था, six x square y d y d x. पहले y के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे six six, six x square को इससे बाहर, तो ये आएगा देखो अपना जीरो से three by four, six x square बाहर, अंदर आंसर आ गया वाई स्क्वायर बाय टू। बधाई हो जी, बधाई हो। अ, एक स्टेप मैं खा गया हूँ बीच में, बट आप समझ गए होगे। और इनटू में सर क्या भी है अपने पास, dx भी है, है ना सर। सर लिमिट पुट करते हैं, अंदर वाला ब्रैकेट सॉल्व करते हैं। इस टू को मैं बाहर ले आऊं, टू का क्या काम है, तो थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा अपना जीरो से three by four, three x square, अंदर बच, क्या बचेगा, वन का स्क्वायर वन होता है, और सर वन बाय थ्री का स्क्वायर वन बाय नाइन होता है। Nine minus one, eight by nine, तो थ्री बाहर आया, एट बाय नाइन भी बाहर आया, अंदर क्या रह गया अपने पास, एक्स स्क्वायर डी एक्स। और लिमिट क्या आती सर इसकी, जीरो से तीन बटे चार। सर यहाँ कुछ कैंसिल हो रहा है, आप कहेंगे जी ये कैंसिल हो रहा है, यहाँ कितना आएगा जी, ये eight by three x cube divide by three, ये कितना है जीरो से three by four. Sir put करें ज़रा लिमिट, कितना आएगा, एट बाय थ्री को बाहर ले आओ, अंदर क्या काम है, नाइन हो जाएगा। तो तीन का क्यूब कितना होता है सर, ट्वेंटी सेवन, और सर फोर का क्यूब कितना होता है, सिक्सटी फोर, बाकी तो सर जीरो है। तो ये जाएगा अट्ठू अट्ठू चौंसठ नौ तिया सत्ताईस, ओए शाबाश कर लो बात। आंसर क्या आ गया सर, तीन बटे आठ। लॉजिक समझ गए ना सर, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, और कोई डाउट है तो सर आप कमेंट कर सकते हो, वरना आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे मैसेज भी कर सकते हो, कोई मसला नहीं है। इसकी सर आगे यूज़ जो है नहीं पड़ेगा आगे तो यूज़ पड़ेगा तो सर कोई नहीं, थ्री बाय एट जो अपना आंसर है आप मेरे को बता देना। अभी देखते हैं सर इसका थर्ड पार्ट। थर्ड देखो फिर आ, मिलता जुलता ही है पहले वाले से, x प्लस वाई अपने को एक इनइक्वलिटी होल्ड करवानी है। अरे भैया तू कैसे मिट गया, x लेस देन ये conditional probability अपने पास। तो थर्ड पार्ट देखते हैं बिना समय की देरी किए हुए। यहाँ लिमिट कैसे आएंगी कौन बताएगा जी मेरे को। x की लिमिट जीरो से वन, ये बात, y की लिमिट क्या आएगी सर, जीरो से जीरो से क्या आएगी, वन माइनस एक्स आएगी क्या, समझ रहे हो ना सर जी। यहाँ पे अपना एफ एक्स वाई D Y D X. आप देखो सर जी, आपके लिए इतनी मेहनत की जा रही है ना, मतलब पूरे दिन क्लासेस रहती हैं, उसके बाद रात में जो है ये वीडियो रिकॉर्ड करी जाती है ताकि जो है थोड़ा सा पे बैक किया जा सके सोसाइटी को। ठीक, यहाँ पे ये हो गया अपना। तो बस आपने तो सर एक सब्सक्राइब और लाइक ही करना होता है। तो सर वो जो है, अब मैं रिक्वेस्ट तो खैर करूँगा नहीं, समझदार आप खुद ही हैं, उससे क्या एक मोटिवेशन सा मिलता है बंदे को, पता नहीं क्यों बट सर मिलता है। ज़ीरो से वन, यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर बाहर आएगा इसमें, सिक्स एक्स स्क्वायर, यहाँ क्या बचेगा अपना सर, ज़ीरो से वन माइनस एक्स, कोई बात नहीं, एक स्टेप मैंने बढ़ा दिया है बट कोई नहीं, Y D Y D X. Sir जी ये किसके इक्वल आएगा देखो, और एक वो बोलते हैं ना सर, क्या बोलते हैं कि भाई आपको तो जो है ये चीज़ मुफ्त में ही मिल रही है, मुफ्त में सर बोल नहीं सकते वैसे तो फ्री आप जो है इस चीज़ को भी, इसके लिए सर आप अपना टाइम और मनी सेक्रीफाइस तो कर ही रहे हैं भाई, नेट आपका जा रहा है, टाइम भी आप दे रहे हैं ना, और मोस्ट इम्पॉर्टेंट सर एनर्जी वो भी आप दे रहे हैं, तो इसे फ्री तो नहीं बोल सकते खैर। सो नेचर में आपको क्या है, आपको क्या, हम सबको जो है हर चीज़ के लिए सर क्या पे करना पड़ता है, प्राइस, समझ रहे हो, जितनी बड़ी चीज़ है सर उतना ही वो प्राइस मांगती है। ज़ीरो से, यार फिर ये ब्लैक हो गया, कोई नहीं, ज़ीरो से वन, और यहाँ पे जो है सिक्स एक्स स्क्वायर सर अपना एज इट इज, ये कितना हो जाएगा वन माइनस एक्स का स्क्वायर डिवाइड में टू इंटू में डी एक्स, यही आएगा सर। चलो जी बढ़िया। तो यहाँ पे जो है इसको सर करते हैं सॉल्व, ये कैंसिल हो गया तीन पे सर, तीन को बाहर टपका देते हैं, और ये कितना है अपना ज़ीरो से वन, कोई नहीं, ये कितना आएगा सर, एक्स स्क्वायर था अपना बाहर, ये क्या हो जाएगा one plus x square minus two x d x, क्या कहते हो, यही हो जाएगा सर, मल्टीप्लाई कर दिया ब्रैकेट ओपन करके। तो सर जी इस एक्स स्क्वायर को भी अंदर क्या कर दें, मल्टीप्लाई कर दें, ज़ीरो से वन, और यहाँ करेंगे मल्टीप्लाई, क्या हो जाएगा ये एक्स स्क्वायर एक्स की power four minus two x की पावर थ्री डी एक्स। अब सर हम रेडी हैं इंटीग्रल को सॉल्व करने के लिए, ढक्कन गिर गया नीचे, तो यहाँ पे देखो सॉल्व करते हैं, ये कितना आ जाएगा अपना थ्री, ज़ीरो से वन, X cube by three my plus x की पावर फाइव डिवाइड बाय फाइव और सर जी माइनस एक्स की पावर फोर डिवाइड बाय टू, एक टू पहले से था कैंसिल हो जाएगा। लिमिट पुट करेंगे इसके अंदर वन, तो फाइनली वो टाइम आ ही गया है जब अपना आंसर आने वाला है। One by three plus one by five minus one by two. तीनों का सर एलसीएम लेंगे, कितना आएगा अपना, कितना लिखूं यार जल्दी बता दो, तीस लिख देते हैं। तो ये हो जाएगा दस, ये हो जाएगा छः, ये हो जाएगा पंद्रह। सोलह में से पंद्रह गया सर बचा एक और ये बच गया दस। वही शाबाश, आंसर क्या आ गया एक बटे दस। देखें सर कितनी मशक्कत के बाद आंसर क्या आया सर अपना एक बटे दस। सबको आया समझ, पक्की बात, स्क्रीनशॉट ले लें इसी बात पे एक। चलो जी बढ़िया, अब देखते हैं सर इसका अपन कौन सा पार्ट, फोर्थ पार्ट है, और सर फोर्थ के बाद एक अपना फिफ्थ बचा हुआ है, तो फोर्थ देखते हैं हम। सर ये क्या है, क्वेश्चन जो है ना थोड़े लेंदी जरूर है बट सर वर्थ है क्योंकि एग्जाम में आते हैं। <clears throat> तो ये जो है सर अगर आप चाहते हो कि मैं डीयू का जो है ये प्रीवियस ईयर पे भी क्वेश्चन बनाऊं तो कमेंट करके बताना, तो मैं स्टैट्स जो आपका ये डिस्क्रिप्टिव स्टैट्स है ना, इसके प्रीवियस ईयर के जो पेपर हैं delhiuniversity की बात कर रहा हूँ, वो मैं सॉल्व करवा दूंगा। तो यहाँ पे देखें सर, अब नई चीज़ सीखने को ये मिलेगी कि अगली इनइक्वालिटी बहुत तगड़ी है, कहता है x जो है वो y से बड़ा होना चाहिए। तो इसमें लिमिट क्या लगाओगे सर आप, x की तो नॉर्मली लगा दो जो है जीरो से वन, इसकी जाएगी सर जीरो से x, क्योंकि आपने किसको ग्रेटर देन करवाना है सर x को, तो लिमिट क्या लगेगी इसकी जीरो से x, y की लिमिट। अब इसको सॉल्व करते हैं तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा अपना। Six x square y d y d x, limit क्या है सर जीरो से वन और ये जीरो से एक्स। तो मैं देखो थोड़ा सा सर सीधा सॉल्व कर देता हूँ, हम दो तीन बारी सॉल्व कर चुके हैं। जीरो से वन ये रहेगा six x square y square by two, ये इंटीग्रेशन आ जाएगा जीरो से एक्स और यहाँ अपने डी एक्स। भाई साहब यही बात है सर, जीरो से वन, यहाँ पे क्या है अपना थ्री एक्स स्क्वायर और ये कितना आ जाएगा sir x square minus zero into में डी एक्स। सर ये वाला देखो कितनी जल्दी हो गया, जीरो से वन, किस्मत अच्छी थी।
तीन को बाहर x की power four d x, answer आ गया थ्री बाय फाइव। क्या कहते हो? आ गया सर जी आंसर तीन बटे पाँच कि करके दिखाऊं, समझ गए ना सर? हैं, चलो जी बहुत बढ़िया। इसका भी क्या ले लो आप, स्क्रीनशॉट ले लो। सर अब एक लास्ट पार्ट और बचा है, तो उस बेचारे के साथ भेदभाव क्यों, उसको भी सॉल्व करते हैं। तो देखें जी सर लास्ट पार्ट क्या कहता है, conditional probability है, <clears throat> सॉल्व करेंगे तो फिफ्थ पार्ट पे पहुंच ही गए आखिरकार हम, गंगा नहा लेंगे इसको करते ही। इसको अपन कैसे लिखेंगे बताइएगा हुजूरे वाला, एक्स ऐसे यही आएगा, y लेस देन टू। तो सर पहले ये सॉल्व कर लें ज़रा, उसके बाद नीचे वाली चीज़ सॉल्व करेंगे। तो इसमें देखो ऊपर वाला जब सॉल्व करेंगे लिमिट क्या जाएगी सर, x की अपर लिमिट जाने वाली है क्या वन, और y की अपर लिमिट टू, टू कैसे जाएगी भाई, टू तो समझ रहे हो ना वन ही जाएगी, क्योंकि वन से टू के बीच तो ये ज़ीरो हो जाता है, तो सर ज़ीरो से वन, और यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो, और यहाँ क्या आएगा अपना सर एफ एक्स। सर ये आपके लिए सवाल है, इसका आंसर क्या होना चाहिए अपना, वन होना चाहिए क्या? अगर आपको लगता है सर वन होना चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बताइएगा। तो ये वन है, अभी आपने प्रूफ भी किया है। और सर नीचे वाला देखें ज़रा, ये जो रामायण है इसमें भी सर अपन क्या लिमिट लगाएंगे, एक्स की तो पूरी जाती है तो एक्स जाएगा ज़ीरो से वन, और सर वाई कहाँ से जाएगा, ये भी ज़ीरो से वन, समझ रहे हो ना। तो इसका भी आंसर कितना आ जाएगा सर, वन आ जाएगा। कमेंट में बताना किस किस को समझ नहीं आया। और यहाँ पे पुट कर दें वैल्यूज, तो सर ऊपर भी वन नीचे भी वन, वन बाय वन हम ही वन है बस, समझ गए ना सर। देखो आसान था सवाल। तो हमने क्या किया है आज, आज हमने कॉन्टिन्यूस random variable पे ये क्वेश्चन किए हैं। हालांकि अभी हमने वो नहीं देखा कि मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन कैसे निकालते हैं कॉन्टिन्यूस के केस में। अ, सर उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, वीडियो ऑलरेडी बहुत लेंदी हो चुका है, है ना, आप भी बोर हो रहे होगे। तो मेरी तरफ से इतना ही था सर आज के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा। सर अगर अभी तक आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मैं आपसे जल्द मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।